मध्य प्रदेश के विदिशा जिले के शम्शाबाद में शनिवार को शम्शाबाद अखिल भारतिय चात्र प्रकोष्ट महासभा के कार्य करताओं द्वारा शम्शाबाद क्षेत्र में शिक्षा के संबंध में चल रहे ब्रश्टा चार और अनियमित्ताओं को लेकर छात्र प्रकोष्ट महासभा के कार्य करताओं द्वारा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंग चोहान के नाम शम्शाबाद नायब तहसीलदार को ग्यापन सौपा गया है ग्यापन में बताया गया है कि ऐसे प्राचार्य को बात प्रभाव से नहीं हटाया गया तो चात्र प्रकोष्ट महासभा संपूर्ण मध्य प्रदेश में उग्रारांदोलन कर विरोत प्रदर्शन करेगी अखिल भारतिय चात्र प्रकोष्ट महासभा के राश्ट्रियस सयोजक राजकुमार विश्व कर्मा द्वारा ग्राम बर ख चात्र प्रकोष्ट महासभा द्वारा ऐसे प्राचार्य को हटाने की मान करता है अगर प्राचार्य को नहीं हटाया गया तो उग्रा आंदोलन की चेतावनी चात्र प्रकोष्ट महासभा द्वारा दी गई है ग्यापन देने वालों में अखिल भारतिय चात्र प्रकोष्ट मह महासभा के राश्ट्रिय सयोजक राजकुमार विश्व कर्मा, राश्ट्रिय महामंत्री डॉक्टर लुकेश धाकर, नगर अध्यक्ष धर्मेंद्र प्रजापती, सहित अखिल भारतिय चात्र प्रकोष्ट महासभा की कार्यकरता उपस्थित रहे। विदिशा मध्यप्रदेश से भाया लाल धाकर की रिपोर्ट देखते रही है आपका अपना चैनल आंचलिक खबरे अपनों की खबर आप तक। पूर्शमय में बद्यारतियों के पढ़ाई का और और बड़िशा में नहुंद्र भाया लाई है। उस विद्याले के खिलाब ग्यापन दिया गया है और हम यह मांग करते हैं कि बर्खड़ाया के प्राचार को तत्काल प्रबाप से अटाया जाए नहीं अटाया जाने पर चात्र प्रपुष्ट महासावादवारा उब्रादुले इसे ब्रफड़ायों करता है और ऐसे प्राचारे को अगर नहीं अटाया जाता तो क्यों तुमपुल मत्रदेश में अकिल वारती चात्र प्रकॉष महत्वाइब द्रूदकर आंदूलग करें तो फंसा जला जा रहां है कर दोल माईंगा नाल का.... झाल